Hello friends, this is SP Singh and welcome to Smarter Everyday. प्यारे दोस्तों, बात करेंगे यूपी DElEd 1st SEMESTER में जो आपका पेपर फर्स्ट है, बाल विकास एवं सीखने की प्रक्रिया। ठीक है, इसकी एक क्लास आपकी हो चुकी है, आज ये क्लास नंबर आपकी सेकंड होगी। जो फर्स्ट क्लास आपकी हो चुकी है उसमें हमने बाल विकास का अर्थ क्या होता है, इसकी परिभाषाएं क्या हैं, बाल विकास की आवश्यकता एक टीचर्स के लिए, एक टीचर के लिए क्यों ज़रूरी है, तो उसको जानना कि बाल विकास क्या है, ये भी हम समझ चुके हैं। आज के इस क्लास में हम लोग समझेंगे कि बाल विकास का क्षेत्र क्या है, स्कोप ऑफ CHILD DEVELOPMENT को समझेंगे। अगर आप चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, आपको बेहतरीन कंटेंट के साथ आसान भाषा में सारे आपके सब्जेक्ट्स यहाँ पे क्लियर करवाए जाएंगे। आइए समझते हैं बाल विकास का क्षेत्र, क्योंकि इससे पहले आप बाल विकास को बेहतर तरीके से समझ चुके हैं कि बाल विकास होता क्या है, परिभाषाएं क्या है, बाल विकास की आवश्यकता क्यों है एक शिक्षक के लिए, है ना, ये सब ये सब समझ चुके हैं। अब हम बात करते हैं बाल विकास के क्षेत्र की। देखिए, आइए शुरू करते हैं स्कोप ऑफ CHILD DEVELOPMENT. देखिए, बाल विकास का क्षेत्र अत्यंत ही विस्तृत और व्यापक है, यानी कि इस जो बाल विकास का क्षेत्र है ये बहुत ही विस्तृत है, बड़ा है, है ना। यह बालक के विकास के सभी आयामों, क्या ये जो है वो बालक के सभी आयामों, बालक के सभी स्वरूपों, बालकों में जो एक दूसरे के बीच असामान्यताएं पाई जाती हैं, जो विभिन्नताएं पाई जाती हैं, चाहे वो शारीरिक रूप से हों या मानसिक रूप से हों, और बालकों में जो परिवर्तन होता है उन परिवर्तनों का किस, उन परिवर्तनों पर किसका प्रभाव पड़ता है, ये सभी तत्व, इनका हम अध्ययन बाल विकास के अंतर्गत करते हैं। और जैसे कि परिपक्वता और शिक्षण का बालक के विकास पर क्या प्रभाव पड़ता है, वंशानुक्रम का क्या प्रभाव पड़ता है, एटमॉस्फेयर का भी क्या प्रभाव पड़ता है बालक के डेवलपमेंट पर, जिस तरीके का डेवलप एटमॉस्फेयर बालक को मिलेगा उसी तरीके का उसका डेवलपमेंट होगा या उसके अपोजिट होगा, आदि सभी का अध्ययन करता है। कौन करता है? बाल विकास। ठीक है, आई बात समझ में। जो बाल विकास है ये बालक में जो भिन्नताएं होती हैं, जो असामान्यताएं होती हैं, जो शारीरिक परिवर्तन होते हैं और उनमें जो परिपक्वता आती है, ये सब, इन सब चीज़ों पर किसका प्रभाव पड़ता है उसका अध्ययन किया जाता है। आइए समझते हैं, बाल विकास की विभिन्न अवस्थाओं का अध्ययन किया जाता है। क्या? बाल विकास की विभिन्न अवस्थाओं का भी अध्ययन बाल विकास में किया जाता है। देखिए, प्राणी के जीवन प्रसार में अनेकों अवस्थाएं होती हैं। एक ही अवस्था तो हमेशा स्टेबल होती नहीं है, स्थायी नहीं है ना, आपकी बाल्यावस्था स्थायी है ना शैशवावस्था, है ना। समय के साथ हर अवस्था गुजर जाती है। ओके, तो अनेक अवस्थाएं होती हैं, जैसे गर्भकालीन अवस्था, नौ महीने के बाद फिर फिर बालक जो है जन्म के बाद वो शैशवावस्था में आ जाता है, उसकी जो गर्भकालीन अवस्था थी वो गुजर गई। शैशवावस्था, उसके बाद बचपनावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था, इन सभी, उसके बाद प्रौढ़ावस्था आएगी, वृद्धावस्था आएगी, तो इस तरीके से बालक अनेकों अवस्थाओं से होकर के गुजरता है। ओके, बाल विकास केवल बाल्यावस्था का ही अध्ययन नहीं करता, ऐसा नहीं कि इसमें सिर्फ बाल्यावस्था का ही अध्ययन किया जाता है, अपितु विकास क्रम की सभी अवस्थाओं के विकास क्रम की जितनी भी अवस्थाएं हैं सभी अवस्थाओं के शारीरिक, मानसिक, सामाजिक, संवेगात्मक, बौद्धिक आदि सभी पहलुओं का अध्ययन करता है। ध्यान रखिए ये बात कि जो बाल विकास है ये सिर्फ बाल्यावस्था का अध्ययन नहीं करता, बल्कि मनुष्य जितनी भी अवस्थाओं से होकर के गुजरता है उन सभी अवस्थाओं का अध्ययन करता है और बालक के डेवलपमेंट में उसकी अवस्था पर जो उसका शारीरिक परिवर्तन, जो उसका मानसिक, सामाजिक, संवेगात्मक, बौद्धिक, ये जो भी परिवर्तन होते हैं, जो उसमें डेवलपमेंट होते हैं, उन सभी चीज़ों का अध्ययन करता है। ओके, तो आपकी जो फर्स्ट हेडिंग है वो क्लियर होती है। आगे बढ़ते हैं बाल विकास के विभिन्न पहलुओं का अध्ययन। बाल विकास में अलग-अलग प्रकार के जो एस्पेक्ट्स होते हैं उनका अध्ययन किया जाता है। बाल विकास के अंतर्गत बालक के विकास के विभिन्न पहलुओं का विस्तार पूर्वक, कैसा विस्तार पूर्वक, बड़े लेवल पे, ठीक है, डिटेल में अध्ययन किया जाता है। जैसे शारीरिक विकास बालक का, उसका अध्ययन किया जाता है, मानसिक विकास, संवेगात्मक विकास, सामाजिक विकास, क्रियात्मक विकास, भाषा विकास, नैतिक विकास, चारित्रिक विकास एवं व्यक्तित्व विकास बालक में किस तरीके से होता है, इसका विधिवत तरीके से अध्ययन CHILD DEVELOPMENT में किया जाता है बाल विकास में। ठीक है, कि बालक का जो शारीरिक विकास होता है वो किस तरीके से होता है, ओके, और बालक का मेंटल डेवलपमेंट किस तरीके से होता है, उस पर उसके वंशानुक्रम, वातावरण का प्रभाव पड़ता है, कैसे पड़ता है, कितना पड़ता है, विद्यालय का प्रभाव कितना पड़ता है। बालक में जो संवेगात्मक विकास होता है, जो बालक समाज सामाजिक विकास होता है, शुरुआत में बालक केवल अपने माता-पिता को जानता है, अपने परिवार के सदस्यों को जानता है, धीरे-धीरे अपने पड़ोसियों में, धीरे-धीरे वो समाज के साथ कनेक्ट करना शुरू कर देता है। तो ये प्रोसेस कैसे चलता है, वो कैसे समाज के लोगों के साथ कनेक्ट कर पाता है, धीरे-धीरे समाज के लोग उसके दोस्त बनने लगते हैं, है ना। ये डेवलपमेंट उसमें किस तरीके से होता है, इसका अध्ययन भी बाल विकास में किया जाता है। बालक में क्रियात्मक विकास कैसे होता है, बालक लैंग्वेज कैसे डेवलप करता है, कैसे सीखता है, ओके, उसमें नैतिक विकास किस तरीके से होता है, उसका चारित्रिक विकास किस तरीके से होता है, उसका जो है पर्सनैलिटी डेवलप किस तरीके से होती है, इन सभी चीज़ों का अध्ययन किया जाता है। बाल विकास को प्रभावित करने वाले जो तत्व हैं उनका भी अध्ययन किया जाता है। किन किन चीज़ों का प्रभाव पड़ता है, किन किन जो है कि तत्वों का प्रभाव पड़ता है। देखिए, बाल विकास के अंतर्गत उन सभी तथ्यों का अध्ययन शामिल है जो बाल विकास को प्रत्यक्ष या अप्रत्यक्ष रूप से प्रभावित करते हैं, जो CHILD DEVELOPMENT को सामने से या इनडायरेक्टली, डायरेक्टली या इनडायरेक्टली जो अफेक्ट करते हैं, उनका अध्ययन किया जाता है बाल विकास पर। मुख्य रूप से वंशानुक्रम। वंशानुक्रम का मतलब ये है कि आ, हमको जो भी आ, हमें गुण मिले हैं वो अपने पिताजी से मिले हैं, और मतलब जो हमें पिता, हमारे पिताजी को दादाजी से मिले हैं, तो ये प्रोसेस चलता है, ये वंशानुक्रम कहलाता है। ठीक है, वंशानुक्रम, बालक के विकास पर वंशानुक्रम का प्रभाव पड़ता है, और फिर जिस प्रकार के वातावरण में बालक रह रहा है उसका प्रभाव पड़ता है। परिपक्वता और शिक्षण का प्रभाव भी बालक पर पड़ता है कि उसकी जो है शिक्षण उसका किस तरीके से हो रहा है। अतः बालक के विकास को प्रभावित करने वाले सभी तत्वों का भी अध्ययन किया जाता है। ठीक है, चाहे बालक के, चाहे वो आंतरिक कारक रहे हों या बाहरी तत्व रहे हों, जिसका भी प्रभाव पड़ता है उन सब का अध्ययन किया जाता है। मानसिक स्वास्थ्य विज्ञान का अध्ययन। देखिए, बाल विकास केवल मानसिक दुर्बलताओं और रोगों का ही अध्ययन नहीं करता है कि बालक में मानसिक दुर्बलता क्यों है, बालक जो है वो मेंटल डिसेबल्ड क्यों है, है ना, इसका अध्ययन नहीं करता, बल्कि विभिन्न मनोवैज्ञानिक तरीकों से उनके उपचार भी प्रस्तुत करता है। ऐसा नहीं कि अगर उसको दुर्बलताओं का अध्ययन कर लिया, नहीं, उसके बाद उसका उपचार किस तरीके से करना है, बालक के अंदर जो डिसेबिलिटी है उसको क्या कम किया जा सकता है, कैसे कम किया जा सकता है, इन सब चीज़ों को भी वो प्रेजेंट करता है। मनोचिकित्सा बाल मनोविज्ञान और बाल विकास की ही देन है। ओके, आगे बात करते हैं जो बालकों की रुचियों का अध्ययन किया जाता है बाल विकास में कि बालक की रुचि किस विषय में, किस चीज़ में कितनी है। बाल विकास बालकों की रुचियों का अध्ययन करके उन्हें शैक्षिक और व्यावसायिक निर्देशन प्रदान करता है। जो बाल विकास है ये ये समझने का प्रयास करता है कि बालक की जो रुचि है वह किस क्षेत्र में है, बालक किस क्षेत्र में सबसे ज़्यादा इंटरेस्टेड है, क्या वो खेल में इंटरेस्टेड है या आ, या किस व्यवसाय को वो अपनाना चाहता है, है ना। उसी हिसाब से उसको शैक्षिक तौर पर मजबूत बना करके व्यावसायिक निर्देशन प्रदान किया जाता है। जिस क्षेत्र में उसकी उसका रुचि होती है, इंटरेस्ट होता है, उसी से संबंधित उसको गाइड किया जाता है कि आप जो है इस क्षेत्र में ऐसे बेहतर कर सकते हैं। ओके, रुचियां कार्य की प्रगति में प्रेरणा का काम करती हैं। अगर आपको खेल में इंटरेस्ट है तो आप जो है उसमें बेहतर करते जाएंगे और ये एक इंस्पिरेशन हो गई आपकी, है ना। तो ये प्रेरणा का काम करती है, जो आपकी रुचि है ये प्रेरणा का काम करती है और लक्ष्य की पूर्ति को आसान बनाती है। जब हमें किसी काम को करने में मजा आने लगता है तो हम उसको करते रहते हैं और उसमें हमें ना आलस आता है, ना हमें बोरिंग फील होती है, ना नींद आती है, ना भूख प्यास लगती है, क्योंकि हमें उसमें मज़ा आ रहा है इंक्लूड होकर के, है ना। तो इससे हमारी प्रोग्रेस डेफिनेटली होगी, क्योंकि हम उस काम में इन्वॉल्व होकर पूरी तरीके से काम कर रहे हैं, हमें मज़ा आ रहा है उस काम को करने में। और दूसरी तरफ काम चाहे कितना भी आसान क्यों ना हो, लेकिन अगर हम उसमें इंटरेस्टेड नहीं है तो उस काम में देरी भी लगेगी, काम भी अच्छा नहीं होगा और हम परेशान भी हो जाएंगे, बहुत जल्दी थक भी जाएंगे। ठीक है, यदि बालक को किसी कार्य में रुचि होती है तो वह उसे शीघ्रता से अधिक मनोयोग के साथ पूरा कर लेता है, जल्दी पूरा कर लेता है, बेहतर करता है, उसको काम करने में आनंद भी आता है। तो ये कुछ क्षेत्र थे बाल विकास के। ओके, अब बात करते हैं कि बाल विकास के अध्ययन का इंपॉर्टेंस क्या है, इसको समझते हैं। इसको समझने के बाद फिर हमारा नेक्स्ट चैप्टर शुरू होगा, बाल विकास की अवस्थाएं, जैसे शैशवावस्था, बाल्यावस्था, किशोरावस्था, इन सबको अलग-अलग करके हम पढ़ेंगे। आपको बताते चलें कि हम Paid Notes भी प्रोवाइड कराते हैं, पेड कंटेंट भी प्रोवाइड कराते हैं। इसका मतलब ये होता है कि आप ये जो सामने नोट्स देख पा रहे हैं ये आपको पीडीएफ फॉर्म में प्रोवाइड करा दिए जाते हैं। आपको आपके 8 सब्जेक्ट्स हैं डिफरेंट, कितने आपके 8 सब्जेक्ट्स हैं, सभी सब्जेक्ट्स के complete notes, topic wise content, question answer, objective questions, आपको सब कुछ प्रोवाइड कराया जाता है। ओके, उसके लिए आपको कुछ फीस पे करनी होती है एंड फीस पे करने के बाद आपको नोट्स फॉरवर्ड कर दिए जाते हैं। बहुत ही आसान भाषा में, कम से कम शब्दों में आप अपनी बेहतर तैयारी कर सकते हैं। आइए आते हैं अपने टॉपिक पे। तो टॉपिक अब हमारा चल रहा है यहाँ पे कि बाल विकास के अध्ययन का महत्व क्या है। और हाँ, आपको नंबर बता दें, ये हमारा नंबर है, यहाँ पे आप हमें Whatsapp पे जो है कांटेक्ट कर सकते हैं। 9628182649, इस नंबर पे Whatsapp मैसेज करके फटाफट नोट्स की इन्फॉर्मेशन ले लीजिए एंड नोट्स ले लीजिए। देखिए, चलिए आते हैं अपने टॉपिक पे। टॉपिक था हमारा बाल विकास के अध्ययन का इंपॉर्टेंस क्या है, महत्व क्या है। बाल विकास के अध्ययन का महत्व निम्नलिखित तरीके से लाभकारी है। पहली बात तो बाल पोषण विधियों का ज्ञान हो जाता है। क्या? बाल पोषण विधियों का ज्ञान हो जाता है। जैसे बाल विकास के अध्ययन से माता-पिता और अभिभावकों को बाल पोषण विधियों का ज्ञान प्राप्त हो जाता है, है ना। प्रत्येक माता-पिता प्रथम शिशु के जन्म के समय बाल पोषण के ज्ञान से अनभिज्ञ होते हैं कि हम बच्चे को किस तरीके के न्यूट्रिशंस दें, कैसे बालक का जो है कि फिजिकल ग्रोथ होगा, कैसे उसका मेंटल ग्रोथ होगा, है ना, इस तरीके से। लेकिन बाल विकास का अध्ययन जो है माता-पिता को मातृत्व और पितृत्व के दायित्व जैसे गंभीर प्रश्नों का उत्तर हल करके बाल पोषण को सहज बना देता है। क्योंकि जो पेरेंट्स होते हैं, मान लीजिए शुरुआती दौर में उनको नहीं पता होता है कि बच्चे का कैसे लालन पालन करना है, कि कैसे उसकी केयरिंग करनी है, है ना। लेकिन बाल विकास कहता है कि जब पेरेंट्स या जो भी व्यक्ति बाल विकास का अध्ययन कर लेता है तो उसको इन सब चीज़ों की नॉलेज हो जाती है, ठीक है, और फिर वो अपने दायित्व, अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को बहुत ही बेहतर ढंग से अपने उत्तरदायित्व का निर्वहन कर पाते हैं। दूसरी बात यह है कि बाल विकास का अध्ययन करने से व्यक्तिगत विभिन्नताओं की जानकारी हो जाती है, क्योंकि हम सब अपने आप में विशेषताओं के कारण एक दूसरे से विशेष हैं, एक दूसरे से अलग हैं, एक दूसरे से भिन्न हैं, है ना। हमारे, हमें आप में बहुत हमारी हम, आ, हम और आप हर तरीके से भिन्नता पाई जाती है, सोच में, विचार में, एंड सबकी रुचि अलग होती है, योग्यता क्षमता अलग होती है, ठीक है। इसमें बाल विकास हेल्प करता है। जन्म के बाद दो बालकों के विकास में समानता नहीं पाई जाती, भले ही वो दोनों ट्विंस ही क्यों ना हो, दोनों ही जुड़वा ही क्यों ना हो, उनका जो डेवलप हो, डेवलपमेंट होता है, किसी का डेवलपमेंट जल्दी हो गया, किसी का धीरे धीरे हो रहा है, है ना। किसी का मेंटल डेवलपमेंट बहुत जल्दी हो गया, कोई उतना नहीं सीख पा रहा है, ओके, तो ये डिफरेंस होता है, भले ही दोनों जुड़वा ही क्यों ना हो। जैसे एक बालक कुशाग्र बुद्धि होता है, दूसरा सामान्य बुद्धि होता है। कहा ना कि कोई चीज एक बालक को बहुत जल्दी समझ आ जाती है, दूसरे को समझ नहीं आ रही है। जिसको जल्दी समझ आ रही है इसका मतलब वो कुशाग्र बुद्धि का है, तेज बुद्धि का है, है ना। मेंटल डेवलपमेंट इसका भी हुआ है और इसका भी हुआ है, लेकिन इसका फास्ट हो गया, इसका स्लो है, ठीक है। बाल विकास के अध्ययन से व्यक्तिगत भिन्नताओं का पता चलता है कि किस बालक की क्या रुचि है, है ना, वो किस में इंटरेस्ट ले रहा है, उसका सीखने का लेवल क्या है, उसको किस तरीके का कंटेंट दिया जाए ताकि वो आराम से सीख सके, किस तरीके की वो एक्टिविटीज़ कर सकता है। तो व्यक्तिगत भिन्नताओं का पता चलता है, जिससे बालकों के शिक्षा निर्देशन में सहायता मिलती है कि किसको किस तरीके के गाइडेंस की आवश्यकता है। आगे बढ़ते हैं। विकास की अवस्थाओं का ज्ञान हमें बाल विकास के माध्यम से ही होता है। बाल विकास का अध्ययन माता-पिता को यह जानकारी प्रदान करता है कि गर्भावस्था से लेकर के बालक जो है वो प्रौढ़ावस्था तक किस प्रकार डेवलप होता है। सबसे बड़ी चीज़ है ना, गर्भावस्था से ही इसमें जो है बताया जाता है कि बालक में किस तरीके से उसकी फिजिकल ग्रोथ होती है, है ना, और किस तरीके से बाकी उसके बॉडी पार्ट्स ग्रो करते हैं, फिर धीरे-धीरे प्रौढ़ावस्था तक बालक कैसे पहुंचता है, इन सब चीज़ों की जानकारी बाल विकास देता है। जीवन की विभिन्न अवस्थाओं में विकास के विभिन्न पहलुओं जैसे शारीरिक, मानसिक, सामाजिक, संवेगात्मक में कौन-कौन से परिवर्तन होंगे, इसकी जानकारी कौन देता है? बाल विकास। विकास की अवस्थाओं की जानकारी प्राप्त करके माता-पिता बालकों के समुचित विकास में अपना योगदान दे सकते हैं। तो ये हेल्प कहाँ से मिलती है? बाल विकास से।
बालकों के प्रशिक्षण और शिक्षा में उपयोगी होता है। कैसे? बाल विकास के अध्ययन से ये जानकारी मिलती है कि किस अवस्था में बालक कितनी मानसिक योग्यता रखता है, बालक किस अवस्था में कितने वर्ष में आकर के वो कितनी मानसिक योग्यता रखता है, ये जानकारी हमको मिलती है। बच्चे की मानसिक योग्यता और बुद्धि के अनुसार ही उसके प्रशिक्षण और शिक्षा की व्यवस्था की जाती है। भाई मान लीजिए बच्चा सामान्य बुद्धि का है और उसको आप जो है कि जो प्रतिभाशाली बच्चे हैं उसके हिसाब का पढ़ा रहे हो या उनके साथ बैठा करके पढ़ा रहे हो, तो उसकी एक तो मानसिक योग्यता कम है, ऊपर से आप प्रतिभाशाली के साथ उसको पढ़ा रहे हो तो वो तो और नीचे चला जाएगा, है ना। तो ये क्या है कि अगर हम उनको अलग-अलग नहीं करेंगे तो जो बच्चा जिसकी मेंटल योग्यता कम है उसका नुकसान होगा। मानसिक योग्यता और बुद्धि के अकॉर्डिंग ही आप उसको उसके लिए शिक्षा की व्यवस्था करें और विभिन्न कक्षाओं में उसकी मानसिक योग्यता के अनुसार ही पाठ्यक्रम भी तैयार किया जाए। ओके, जितनी उसकी मानसिक योग्यता है उसी के हिसाब से पाठ्यक्रम की व्यवस्था कीजिए। बालकों के स्वभाव को समझने में भी हेल्प करता है कौन? बाल विकास। विकास की विभिन्न अवस्थाओं में सभी बालकों के स्वभाव में परिवर्तन होता रहता है। बालक की जो भी अवस्था है, क्योंकि सब कुछ स्टेबल नहीं होता, स्थिर नहीं होता, परिवर्तन होता रहता है, तो विभिन्न अवस्थाओं में भी उनके स्वभाव में भी परिवर्तन आता है। कुछ बालक स्वभाव से अंतर्मुखी होते हैं, किसी से फालतू बात नहीं करते, बस जितना पूछोगे उतना बता देंगे, बात खत्म। जबकि कुछ बालक स्वभाव से बहिर्मुखी और चंचल होते हैं। कैसे? कि मतलब सबसे हेलो हाय, पूरी क्लास उनकी दोस्त बन जाती है, है ना, जो मिला उनसे हेलो हाय है। और कुछ ऐसे जो अंतर्मुखी होते हैं उनका कोई एक आधा बहुत खास दोस्त होता है, बात खत्म। और जो बहिर्मुखी होते हैं ये सबसे हेलो हाय कर लेते हैं और दोस्ती बहुत जल्दी बना लेते हैं, ये बात करते नहीं थकते हैं, ये सब चीज़ें इनमें पाई जाती हैं, बहुत ही चंचल होते हैं। बहिर्मुखी बालकों का विकास तीव्र गति से होता है, ऐसा माना गया है कि जो एकदम कतई खुला माइंड, खुले दिल के होते हैं, उनका विकास भी अच्छा होता है। अंतर्मुखी बालकों को यदि उचित निर्देशन प्राप्त नहीं होता तो उनका विकास कुंठित हो जाता है। जो अंतर्मुखी बालक हैं ज़्यादा किसी से मतलब नहीं रखते, अपने आप से मतलब है, चुपचाप रहते हैं, उनको उचित अगर गाइडेंस ना मिले तो फिर वो चुपचाप ही रह जाते हैं, उनका विकास कुंठित हो जाता है। बाल विकास का अध्ययन ऐसे बालकों के स्वभाव को समझने और उन्हें उचित निर्देशन दे करके उनके विकास में सहायता प्रदान करता है। ठीक है, तो ये क्या हमने समझा, ये समझा कि बाल विकास के अध्ययन का महत्व क्या है। अब इसके बाद जो नेक्स्ट क्लास रहेगी उसमें हम शैशवावस्था को समझेंगे। इसी सब्जेक्ट में आपको जीन पियाजे मिलेंगे, इसी में आपको वाइगोत्स्की मिलेंगे, इसी सब्जेक्ट में आपको कोहलर मिलेंगे। ठीक है, ये सभी टॉपिक्स पढ़ने में बहुत मज़ा आएगा। और ये टॉपिक्स पहले हमने बीएड में पढ़ाए हुए भी हैं। अगर आप इनको जल्दी सीखना चाहते हैं तो हमारी वीडियोस अपलोड हैं, आप वहाँ से इनको सीख सकते हैं। ठीक है, एंड जो कंटेंट है वो आपने अगर अभी तक नहीं लिया है तो फटाफट से जो नंबर दिया गया है वहाँ पे मैसेज करके आप हमारा ये कंटेंट ले सकते हैं। Okay, it will help you a lot and बहुत आसान भाषा में पिक्चर्स के माध्यम से आप बहुत जल्दी चीज़ों को समझ पाएंगे। Thank you so much, मिलते हैं बहुत जल्दी नेक्स्ट क्लास में। कैस क्लास कैसी रही कमेंट करके जरूर बताइएगा।